दोस्तों करेक नेक्स्ट विद अंकित सेरीज में आपको सवागत है यहीं सेरीज का फीप चार्ट है इस वीडियो के अंदर हम जो आपका नियूरलोजी है उससे जो हाय लिंग टोपिक है उनसे आपके कुछ हाय लिंग पॉइंट इस वीडियों कवर करेंगे इससे पहले हम जो आपका रिस्पैरिक्टरी सिस्टम और कार्डिवस्कली सिस्टम ओले डिसस कर चुके हैं चार चार्ट कहले से तो इसको जूम करते हैं स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आता दोस्तों इसीजी के बारे में इसीजी क एलफा की 8 to 13 होती है यह आपकी 13 to 20 होती है उसके बाद 30 के बाद आपका गामा तो यह आपका जो यह होती है 30 to 100 यह जब आप problem solving जो condition होती है उसमें आपका present होती है तो यह तो भी normal बात तो इनके क्या आपको कुछ condition आती है जिसमें कुछ change आता है उससे पहले आपको sleep के बारे पर कुछ पता होने चाहिए तो स्टेज है एना एनारियम 123 उसके अंदर वन के अलफान थीटा रहती है second के अंदर यूवेव एंड़ स्लीप स्पिंडल मिलते है और इसके अंदर डेल्टा ठीक है यह जादा इतनी इंपोर्टन ही लेकिन इसके जो आपके इंपोर्टन है आ इसमें आपके जो परियोडिक सार्फ वेव कॉंप्लेक्स मिलेंगे ठीक है एजी के अंदर यदि यह आपको अप्शन के अंदर है तो आपको ज्यान इस पर जाना चाहिए वैसे यह यह आपकी कॉमा की कंडिशन है तो आपको ब्रेश प्रेशन पैटर्न मिलेगा एजी के के अंदर ठीक है कई बार आपको क्यूशन में यह कीवर्ड रूणने होते हैं उसके बाद आप तब आपका आता है जे एमी मतलब जूलाइन माइकलोनिक एपिलेप्सी इसके अंदर जो एक स्पाइक होती ना यह जी के अंदर होती है फोर तुशिक्स हेट्स के उपर ठीक ह जबह आपको पिक्चर के पिक्चर में या किश्चन के अंदर इह आपको सपाइक ही के अंदर ऑपशन में फोर डूग से लिए ज़िकल ओर उसके बाद ऐसे आपका अस उसके अंदर त्री पर सब्सक्रीンタय स्पाइक और आपको सलोवें पर मिलेंगे आपको यह Crash के अंदर या यह आपको पिक्सर के अंदर दिखता है तो अप्सें सेजर का केस होगा ऐसे इंफाइंटल स्पाजम होता है इंफाइंटाइल उसके अंदर एक आपको पैटरन का नाम होता उसे बोलते हैं हाइपस अरित्मिया पैटरन ठीक है यह आपको पैटरन होता है इसका यह तो केस होगा इंफेंटल स्पाजम का यदि एट यह का इसके राउंड है और नियूरो डिजनरेशन का केस है तो केस होगा वह सब अक्यूट स्क्लेरिस्स आपका पैन इंसेफलाइटिस एस पी यदि एज दे रखें दस से उनिस यह तो केस होगा जेमी का यदि ओल डेज थर्टी फाइफ यह विद माइकल लोनस एंड डिवेंसिया तो केस होगा वी सीजेडी मतलब यह वाला वैरियंट सीजेडी ठीक है यह आपको देखने हैं कैसे क्यूशन को टेकल करना है उसके बाद आता है सीजर के बारे में कुछ इंपोर्टेंट पॉइंट दोस्तों सबसे इंपोर्टेंट पॉइंट इसके ड्रग आप चोईस से कई बार किसन रिपीट होता है तो कैसे आदगरोगे आप जो आप एटोनिक है माइकलोनिक है अप से एपिसोड के अंदर इंट्रानेजल मीडाजोलम और रेक्टर डाइजेपाम यूज करते हैं ड्रग आप सोईस के रूप में और प्रोफालेक्स के अंदर औरल कलोबा जाम ठीक है ऐसे इन फैंटल स्पाजम की ड्रग आप सोईस एसी एस होती है आपका आइस मतलब इन फैं इसकी वजह से इसके ट्रीटमेंट से भी ठीक नहीं हो रहा है तो उसको ड्रग अपसोईस होगी मिडाजोलम मतलब जो आपका जीटी सीजर होता है उसमें जनरल आपका टॉनी कलोनिक सीजर इसमें ड्रग अपसोईस लेमोटरीजिन वालप्रोइट एंड लेवी ट्रेसिट हैं ऐसे यह थे आपके ड्रग ऑप चोईस ओफी शीजर इसके अंदर एक हैमरेज के अंदर पता होना चाहिए जो सब्सक्राइब होती है वह आपकी रप्चर ऑफ बैरी नियुरिजम इसके एक क्लासिकल आपको कीवर्ड मिलेगा या आपको थंडर क्लैप मतलब वर्ष्ट सब्सक्राइब के अंदर है स्बस्क्राइब को था रs सब्सक्राइब के अंदर लेकिन इसके अंदर इंपोसाइटोसिस और प्रोटीन का माउंट बढ़ता है ठीक है यह दोनों मिलते हैं तो आपको द्यान बाकी कुछ के लिंक फीचर के साथ साथ इस पर जाना चाहिए वैरल के अंदर सुगर नौर्मल रहता है प्रोटीन बढ़ स्के अंदर सुगर नौर्मल रहेगा लेकिन सेल काउंट है ना वह भी नौर्मल रहेगा तेस में साइटोसिस था इसके अंदर नौरमल है प्रोटीन इसके दिए वी बढ़ेगा एक जैनत करो में इसे सर्फ होता है सब्रेंगर हमरेज के अंदर जब आपका केस मोर्धन इसके देखिए को बहुत साइब मैंनिफेस्टेशन होती है क्टेनियस हो सकती है यूरोजिकल हो सकती है तो पता होने है जिससे आपको मतलब क्लीनिकल फीचर मिलेंगे डिजीज मिलेंगे तो क्यूटेनियस असोचिन होगा एसलेफ मैक्यूल और आपका सेगरेन पैज यह आपकी क्यूटेनियस फीचर है नियूरोजिकल के अंदर इंफेंटल स्पाजम फोकल सीजर सब एपिडाइमल एस्ट्रियो की उसके बाद आता है दोस्तों स्ट्रेज वेबर सिंड्रोम इसके अंदर कौन सेकोंच फीचर मिलेंगे देखिए सीजर पोट वाइपका क्यूटेनिस फीचर है सीजर आपका नियूरोजिकल फीचर है एमराई के अंदर आपका ट्रेंप स्टेक एपिरेंस और रेल रोड क और तो के अंदर कुछ फीचर पता होने चीजिए इसके अंदर होता है फियो करमोसाइटोमा होप्तिक लाए गलायमा कैफ लूट कैफिलेट मैक्वल मोर्दन फाइफ हो और आपका एगजरी फ्रेकलिंग यह आपकी फीचर है नियूरो फाइवरोमेटिस वन टू के अंदर एकवेश्टिक नियूरोमा एक लासिकल रसोजिसेशन होता है ठीक है आपको डायट किसे क्विचन सोलोंगे कैसे देखने मैं आपको बता देता हूं जैसे कृशन हाथा है कि बहुत सारे रखें तो उसके अंदर एक वेश्टिक नियूरोमा का केज दे रखा कि ही आलसो है देख वेश्टिक नियूरोमा तो उसमें आपको और से रगार्डिंग और की स्विचर देगा तो मतलब मैं पॉइंट मैं लिखा यहां पर ठीक है उसके अलाव एक डायेट वन लाइनर है कि वेबर सिंड्रोम के अंदर आपका थर्ड नव पालसी प्लस हमीपलेजिया होता यह इसे आपका जो नोर्थ थंगल सिंड्रोम होता हुझा उसके अंदर फटनाव प्लसी प्लस और अटेक्स सिंड्रोम के अंदर फटनाव फीचर सिंड्रोम का नाम चांघ कर रही है तो आपको पता होने सी है कलावड एक अंदर थर्ड नाव पालसी प्लस अटेक्सी अंड कोरिया दोनों मिलाड गूबलर सिंड्रोम के अंदर 6 अंड सेंड नो इन्वल्मेंट होता है साथ साथ हमिपलेजिया या अल्टरनेटिंग हमिपलेजिया मिलेगा इसके अंदर फेस ओफ वन साइड इफेक्ट होता है और बोडी ओफ कोंटर लेटर साइड इफेक्ट होती है मिलाड गूबलर सिंड्रोम के अंदर उसके बाद वेलनबर्ग लेटर मेडेल सिंड्रोम के अंदर आपका 5-7-7-8-9-10-11-6 नहीं है और कॉंटरलेटरल हेमिफ्लेजिया होता है बड़ जो बलड वैसली मोल इनवल होती होती है अंटीरियर स्पाइनल आर्ट्री उसके बाद आता दोस्तों ट्यूमर इन चिल्डरन के बारे में कुछ इंपोर्ट पॉइंट मॉस्कॉमर होता है एक्यूट लिंपोसाइटिक लिक साइटों में बोलते हैं ऐसे ही आपको सुप्राटेंटरियल जो ट्यूमर है उसकी बात कर रहे तो क्रीनियो फेरेंजियमा उसका अंसर होगा ठीक है तो यह दोस्तों यह बात थे हमारे कुछ इंपोर्ट पॉइंट ऑफ नियूरलोजी जो आपको काम आएंगे जब आप इ सिस्टम और आपका काडियो सिस्टम के में और चार जाट डिस्स कर चुका हूं ऐसे ही और उनके लगव मैंने साइटों पी डिस्स किये थे तो आप वह एक पेले लिश्ट है चैनल पे करेक्श भी दंकित उसमें आप जाके चैकर सकते हो देख सकते हो तो वीडियो से फाइ हूं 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 ॉ